और आफ़र देफ़र एक नाजर आज़की कोछ और बड़ी खबरों पार जोसे कम से कम पांच पुलिस कर्मी घायल हो गए कश्मीर घाटी में ज़ारी हिंसा और घूसपेट से लेकर आतन की वारदाताओं के बीच ठल्क सेना प्रमुक जनरल गलबीर सुखाग आज स्थिती का जवाईजा लेने जमू का दोरा करेंगे पूरवी कमान प्रमुक लेटनेंट जनरल प्रवीन बक्षी भी आज जमू में मौझूद होंगे बक्षी के ही अगला सेना प्रमुक बनने की संभावना है कूफे एजन्सियों ने इसका खुलासा करते कोई बताया है कि भारत में हमले के लिए पी ओ के में मौझूद लश्कर और जेस के आतंकियों ने नया प्लान बनाया है इसके तहट नेपाल और गल्फ देशों के जरिये भारत में गूस पेट की कोसिस करने की उचना है जानकारी के मुटाबिक आतंकियों ने फर्जी पासपोर्ट बनवाई जा रहे हैं ताकि इनके जरिये वे नेपाल और गल्फ देशों के रास्ते आसानी से भारत में गूस पेट कर सकें इसके लिए पी ओ के में कई नए सेंटर बनाये गए हैं जहां नए आतंकियों की भड़ती और उनकी ट्रेनिंग टेज हो गई है इस नए रनीती के तहट बड़े महानगरों में आत्म घाटी हमलों को अंजाम देना है कश्मीर को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच चल रहे वाक यूद की प्रिष्ट भूमी में पाकिस्तान सरकार मुंबाई हमले के मास्टर माइंड हाफिस साईद के टेलेविजिन चैनलों पर नज़र आने पर लगी मीडिया नियामक प्रशासन की रोख के संधर में चूर देती नज़र आ रही है और यह आतंकी टेलेविजिन चैनलों पर फिर दिखने लगा है कश्मीर में हालिया हिंसा का दौर शुरू होने के बाद से साईद फिर से नीज़र टेलेविजिन चैनलों पर दिख रहा है और वे कश्मीरियों की पेरोखारी और प्रधानमंति नरेंद्र मोधी के खिलाफ तीखे बोल बोलते नज़रा रही है वे बीदे एक सब्ता के दौरान मुख्य रूप से नियोर्क टीवी चैनल के शो में दिखाई दिया है पाकिस्तान इलेक्ट्रोनिक मीडिया नियामक प्रधिकरण के नीज़ी चैनलों पार सईद के नज़राने स्पेस अंधर में कोई संग्यान नहीं लिया है जिससे ये संकेत मलता है कि नवाज शरीफ सरकार ने सईद एवंग उसकी संगठनों के खिलाफ लगे प्रतिबंद को चुपचाख अटा लिया है 15 अगस्त को लाल किले से प्रधान मंती में भले ही गिलगिट और बलुतिस्तान के आंदोलोनों का समर्थन किया हो लेकिन केंटी सरकार के सामने सलحाल बड़ी चनाती जमू कश्मीर में अमन की बहाली है गुरहेम अन्त्राले के सूत्रू के मताब्थ पिछे कुछ दिनों से सीमा पार्ग से करोड़ों की रकम यहां अश्णती पैदा करने के लिए लगाए गयी है सरकारी सूत्रों का कहना है कि ऐसा लगता है कि कश्मीर में अशांती का ये दौर जल्द खतम होने वाला नहीं है वरिष्ट सरकारी सूत्रों ने कहा जिस तरह से यहां पैसा जोका जा रहा है उसे लगता नहीं है कि प्रदर्शनों का ये दौर जल्द खतम होगा घाटी के युवाओं को प्रदर्शन करने और सुरक्षा बलो पर हमले करने के लिए पैसा दिया जा रहा है सुरक्षा एजिंसियों के मुताबिक गीते तीन हफ्तों में यहाँ 24 खड़ो रूपाई खर्च के गए अमेरिका ने कश्मीर घाटी में हिंसा पर चुंता जटाई है उसने भारत और पाकिस्तान से कश्मीर विवार्द का शांती पूर्ण हल्क पोजने का आगरभी किया है अमेरिकी विदेश्ट विभाग की प्रवक्ता ने कहा कि हम संगहर्ष से वाकिफ हैं हम हिंसा को लेकर चिंदित हैं और सभी पक्षो को शांती पूर्ण हल के लिए पुचसाफित करते हैं प्रवक्ता से प्रधानमंती नरेंद्र मोदी दोबारा पाकिस्तान में वलुचिस्तान और पाकिस्तान के कबजे वाले कस्मीर की स्वतन्तिता के लिए खुला समर्थन के जाने के बारे में पूछा गया था उन्होंने इस विवाद में सामिल होने से इंकार कर दिया और कहा कि अमेरिका ने कश्मीर पर अपनी स्थिती नहीं बगली है ये हमेशा दो देशों के बीच विपक्सिया मुद्दा रहेगा सुप्रीम कोट में आज घर को लेकर बड़ी सुनवाई होनी है युनिटेक बिलडर ने गुड़गाओं के विस्टा और नौईड़ा के बरगंडी परजेक्ट में हजारों लोगों से पैसे ले लिए लेकिन घर बनाकर नहीं दिया सुप्रीम कोट में पिछली सुनवाई में युनिटेक में हाथ खड़े कर दिये कि पैसे नहीं है इसलिए ना तो घर दे पाएंगे ना पैसे लोटा पाएंगे सुप्रीम कोट आज पैकरेगा की क्या करना है दरसल साथ आच साल पहले गुड़गाओं के शांदार सेक्टर सत्तर में युनिटेक में विस्टा नाम है परजेक्ट की नेव रखी थी 1200 फलैक बने थे तब युनिटेक्ट का नाम भी था और काम भी था लोगों ने आँख मूल कर गाड़ी कमा युनिटेक्ट के हवाले कर दी और घर के उस सपने के 2012 से 2013 में सच होने का इंतजार करने लगे साल 2012 से 2013 आया और आकट चला गया लेकिन लोगों का सपना सपना बन कर रखे गया पंजाब कांग्रेस आम आदी पार्टी को जटका देने के लिए आपके दो सांसदों को साथ लेने की कोशिस में है सूत्रों के मताबिक पार्टी उपाध्यक रखे गांधी के घर पर पंजाब कांग्रेस की को ओडिनेशन कमीटी की बैठक में इस पर सहमती जटाई गई पंजाब में आम आदी पार्टी के चार सांसद है जिनमें से दो घरमवीर गांधी और हरिंदर सिंग खालसा के साथ कांग्रेस संपर्क बनाये हुए हैं पार्टी का ये भी कहना है कि अगर ये दोनों कांग्रेस का साथ देते हैं तो फाइदा होगा दोनों को सही पोजिशन दी जाएगी राहुल गांधी के घर चली बैठक में पंजाब कॉंग्रिस में मुख कैप्टन अमरिंदर सिंख, कैप्टन कमेटी प्रमुख अंबिका सोनी, प्रभारी आजशा कुमारी और रणीती कार प्रसांत की सोर भी मौजीद है बैठक में कॉंग्रिस के नए कारिकरम एक बुठ बीस यूद की जानकारी भी दी गई जोसमें पीएम मोदी की तर्च पर नारा भी दिया गया घर-घर कॉंग्रिस हर्ग हर कॉंग्रिस बिहार में शराब के अड़ो को जब्थ कर उसे सरकारी संपती खोसित की जाएगी पिश्वर दिनों जिले के तीनों अड़ो पर छापे मारी कर उतपाद विभाग ने सरापक लिए थी उतपाद अधिक्षक हुमार अमित ने दी-एम धरवेंदर सिंख को अड़ो को जब्थ करने और उसे राजु सरकार की संपती खोसित करने के लिए पत्र लिखा है उतपाद विभाग के अवर धिरिक्षक ने पांच अगस्त को दामोदर्पुर के निलिमा ट्रेडर्स की दुकान में च्छा पे मारी की थी इसमें अवेद विदेशी शराप के साथ तीन आरो पिता को पकड़ा गया था दुकान को विभाग ने सीन कर दिया है राज़साथ कानून के तहट सराप पीने पिलाने बनाने या बेचने वाले जगा को जब्त कर राज़े की संपती घोशिक के जाने का प्राबधान है कानून के तहट सराप फकरे जाने वाली जगा को भी जब्त कर लिया जाएगा उसे भी राजु सरकार की संपती घोशित की जाएगी पहले से ही कई मुद्दों पर घीरी केजरिवाल सरकार के लिए मुश्किले कम नहीं हो रही है अब सराव के लाइसंस पुलेकर केजरिवाल सरकार पर लगातार हमले हो रहे है आटी आई के जरी खुलासा हुआ है कि केजरिवाल सरकार हर दूसरे दिल सुराब का लाइसंस दे रही है आटी आई की माने तो सरकार खुद मान रही है उसने पिर साल में कई लाइसंस बाते हैं दरसल ये आटी आई बीजेपी के प्रवक्ता हरीश खुराना ने डाला था जिसमें ये पूछा गया था कि आखिरकार केजरिवाल सरकान ने 15 परवरी 2015 से 5 जुलाई 2016 तक कितनी दुकानों को सराप के नए लाइसंस दिये साथ ही ये भी पूछा गया कि दिली में कितने रिस्टरंट को बार के लिए लाइसंस दे गए जुसके बाद जवाब में पता चला कि पिछले और साल में किद्रीवाल सरकान ने 72 दुकानों को शराप का लाइसंस दिया वही 217 रिस्टरंट को बार लाइसंस दिया यानि 289 के तरीब सराप के लाइसंस बाते हैं। सिसोधिया ने चुट्छी में साफ लिखा है कि चाइनीज मांचे के पती बंच से जोड़ी फाइल पर नोटिफिकेशन जारी करने के लिए परेवरन सखीर में साथ दिन का वक्त लिया। केजरिवाल ने कहा कि गुजरात में दमन का माहौल बिलकुल स्पश्ट नजर आता है क्योंकि दलितों पर बार बार हमले हो रहे हैं। अधिन पार्टी के नेता खेजरिवाल उना की रैली से लॉट्स वहे कुछ दलितों पर कुछ लोगों के हमले के लिए एक दिन बाद बोल रहे थे। गुजरात के उना मिसोमवार को दलितों पर हुए हमले को लेकर मंगलवार को 26 लोगों को गिरुफतार किया गया है। स्थानिया लोगों दौरा दलितों और पुलिस पर किये गए हमले में एक गरामन और पाँच पुलिस पर ही भाइल हो गये। इसमें एक DSP और एक इंस्पेक्टर भी सामिल है इस मामले में पुलिस ने दो मामले दर्च की हैं फिलहाल कोई ताजा घटना नहीं हुई है लेकिन उना शेहर में तनाव जैसा हालात है जुनागर रेंच के آईजी बिजेश कुमार ज्हा ने बताया की स्थिती अब नियंतरन में हैं इस हमले के सलसले में दो मामले दर्च के गए हैं एक दलितों पर हमले के लिए जिसमे 4 लोग हायल हुए और दूसरा पुलिस पर हमले के लिए गिरिफतार लोगों के खिलाफ दं आतंगवादी मारे गए जबकि अन्यर 64 खायल हो गए। कारी कारलेओं को नियंतरन में ले लिया है। उसके बाद से वहाँ लगातार छिट फुट छडपे हज़ारी है। की शेश में वांग ने बाजिमारी है। ये अलग बात है कि सिंधू ने एहम पड़ाव पर वांग पर अपनी तीसरी जीत दज करते हुए उन्हें ऑलम्पिक जैसे बड़े आयजन से बाहर कर दिया है। सिंधू की इस जीत के साथ ही भारत की ऑलम्पिक में पदक जीतने की उमीद फिर से जागी है। लेकिन सेमी फाइनल मुकाबला आसान नहीं होने वाला है। उन्हें एक बार फिल से दुनिया की टॉप महीला खिलारी से पकराना होगा। अगले दौर में सिंधू का सामना जापान की निजोमी अकुहारा से होगा। बिजिंग उलम्पिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले भारतिया निसान अबाज अब धिनव विंद्रा ने कहा कि ब्राजिलियाई महानगर रियो जी जनुरिया में चल रहे उलम्पिक खेलों में भारत को अब तक एक भी पदक ना मिलने के लिए भारत की रिवस्था जिनता है ब्रिटेन का उधारन देते हुए बिंद्रा ने कहा कि देश में खिलाडियों पर परयाप निवेश करने के बाद ही उन से पदक की उन की जाने चाहिए बिंद्रा रियो ऑलम्पिक की 10 मीटर एयर राइफिल इवन्ट के फाइनल में चौथे सान पर रहे रहे थे और ब्र देश किये जाने की जरूरत है जब तक देश में विवस्था को दुरस्त नहीं किया जाता तब तक मेडल की उमीद नहीं की जाने चाहिए रियो ऑलम्पिक में भारत के पहलवा नर्सिंग यादव के मुकाबले को लेकर शंस्रय गहरा गया है वर्ल्ड एंटी डोपिंग ए जेटा नर्सिंग ने दावा किया था कि वे विरोधी खेमे की साजिश का शिकार हुए हैं इस दावे को नाड़ा ने अफील के बाद शिकार कर लिया था रियो ऑलम्पिक में नर्सिंग यादव को august को मुकाबला के लिए हरी जंडी मिलने के बावजूद उनको लेकर सवा उठाई जा रहे थे मामले में वाडा ने 13 अगस्त को नादा को पत्र लिखा था वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजनसी में रसिंग मामले में नादा के फैसले को मानने से इंकार कर दिया था इस न्यूस बुलिटन में फलहाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मैं टुटी वी से नमस्कार